Very good evening friends, welcome to ThinkPill. मैं हूं डॉक्टर रूपल और आज doctor Rupal free public live clinic पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस live clinic में हम आपके मेडिकल और स्वास्थ्य संबंधी सवालों के जवाब जानेंगे। इस live clinic पर जो भी सवाल जवाब होंगे वो किसी भी तरह से आपके मेडिकल प्रैक्टिशनर या फैमिली डॉक्टर को रिप्लेस करने की कोशिश नहीं है। इस live clinic पर जो भी इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा वो सिर्फ आपके नॉलेज और हेल्थ अवेयरनेस के लिए है, किसी भी तरह का पे-, डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप नहीं है। तो चलिए आज के live clinic की शुरुआत करते हैं। आपने अभी तक पार्ट लिया या नहीं वीडियो क्लिनिक में? यस, अब हम एक नया फीचर स्टार्ट कर रहे हैं। एवरी Sunday दोपहर में डेढ़ बजे एक video free video consultation start होने जा रहा है। लेकिन ये free video consultation सिर्फ इनविटेशन के द्वारा ही है। अगर आपको इस वीडियो free video consultation में पार्ट लेना है, अगर आपको इस वीडियो कंसल्टेशन का हिस्सा बनना है, तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मोबाइल नंबर दिया है उस पे आपको WhatsApp करना है सेंड लिंक। तो आपको एक कस्टमाइज्ड सिर्फ आपके लिए एक इनविटेशन लिंक दिया जाएगा जिसके द्वारा आप आ सकते हो और इस free video consultation में पार्ट ले सकते हो। तो अगर आपको कोई ऐसी समस्या है जिसे आपको मुझे फेस टू फेस बात करनी है या फेस टू फेस मेरा, मेरी राय चाहिए, मेरे से मेडिकल एडवाइस चाहिए या सेकेंड ओपिनियन चाहिए, तो आप इस free video consultation में ज़रूर पार्ट ले सकते हो। सारे डिटेल्स वीडियो, सभी वीडियोस के इस live clinic के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया है, फ़ोन नंबर भी दिया है, उस पर आपको सिर्फ WhatsApp करना है और ये लिंक के द्वारा आप एंटर कर सकते हो। कम्प्लीटली free of cost है। तो चलिए आज के live clinic की शुरुआत करते हैं। अगर आपको एक डिटेल्ड पर्सनलाइज्ड प्राइवेट कंसल्टेशन चाहिए तो उसके लिए आप आपके फैमिली डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो या फिर आप मुझसे डायरेक्टली पर्सनल या प्राइवेटली कंसल्ट कर सकते हो using call me for mobile app Practo या लाइब्रेट के ज़रिए। तो चलिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साहिल श्रीवास्तव ने पूछा है, doctor madam what is modafinil? Rhea says Sushant on his Europe trip was having it. I did some googling, they say it's limitless pill, so i am confused, what does this pill do? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है साहिल जी। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस live clinic पे ये क्वेश्चन पूछा है, स्पेशली नूट्रोपिक के नाम से। अभी ये मोडाफिनिल जो मेडिसिन है ये एक तरह की ऐसी दवाई है जिसको फेमस किया है एक मूवी ने जिसका नाम है लिमिटलेस। इसमें ब्रैडली कूपर ने रोल प्ले किया था। अभी ब्रैडली कूपर एक स्पेशल एक टैबलेट जो होती है वो वो लेता है, जो मूवी का हीरो है वो टैबलेट वो लेता है और वो टैबलेट लेने के बाद उसकी प्रोडक्टिविटी, उसका ब्रेन का पावर इतना ज़्यादा, मतलब ऑलमोस्ट हंड्रेड टाइम्स बढ़ जाता है कि वो बहुत सारी चीज़ें, सौ तरह की अलग-अलग चीज़ें वो फास्ट कर सकता है, फटाफट से कैलकुलेट कर सकता है। बहुत उसका ब्रेन पावर एकदम मतलब पकड़ लो सौ की स्पीड में चलता है, इतना पावरफुल हो जाता है।
उसके बाद ये बहुत ज़्यादा चर्चा में आने लगा कि ऐसा कोई सच में ऐसी कोई दवाई है, फार्मा कंपनीज ने सच में क्या ऐसी कोई दवाई बनाई है जिससे हम हमारा ब्रेन का जो पावर है उसको एनहांस कर सकते हैं और उसको स्पीड अप कर सकते हैं। इसलिए ये मोडाफिनिल, ये जो टैबलेट है, इसको LIMITLESS ड्रग कहा जाता है, स्मार्ट ड्रग कहा जाता है और स्पेशली ये कैटेगरी में आता है जिसको हम लोग कहते हैं नूट्रोपिक ड्रग्स। अभी ये एक तरह की ऐसी कैटेगरी है जो ब्रेन पावर को या स्पेसिफिकली कहे तो ब्रेन के कॉग्निटिव फंक्शंस को इम्प्रूव करता है। तो अभी रिसेंटली न्यूज़ में ये आया है कि कुछ ऐसी खबरें हैं कि Rhea चक्रवर्ती ने Sushant सिंह के केस में ये कहा था कि Sushant सिंह राजपूत ने मोडाफिनिल नाम की दवाई ली थी जब वो यूरोप के टूर पे गए थे। अभी इसलिए सभी चर्चा हो रही है कि मोडाफिनिल क्या है। तो मोडाफिनिल बेसिकली एक न्यू टॉपिक ड्रग है और इसको ये इंडिया में भी अवेलेबल है, फॉरेन में ये प्रोविजिल के नाम से अवेलेबल है टैबलेट और इंडिया में ये मोडाफिल, मोडा प्रो, मोडा अलर्ट नाम से अवेलेबल है। अब ये अलग अलग फार्मा कंपनीज बनाते हैं, इसका अलग अलग कॉस्ट है। ये अवेलेबल है हंड्रेड मिलीग्राम और टू हंड्रेड मिलीग्राम में। तो फ्रेंड्स, एक बात मैं आपको सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि ये जो टैबलेट है इसको सिर्फ और सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पर ही लेना है, सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही लेना है। ओके, ये जनरली मोडाफिनिल जो है ये कब प्रिस्क्राइब किया जाता है? ये बेसिकली अगर किसी को नार्कोलेप्सी है, अभी नार्कोलेप्सी एक तरह का ऐसा साइकेट्रिक कंडीशन है जिसमें पेशेंट को बहुत ज़्यादा नींद आती है, इतनी अनकंट्रोल्ड नींद आती है कि वो बैठे-बैठे भी सो जाता है। तो ये सच में, और ये जो एक्सेसिव नींद जो है वो उसकी रूटीन एक्टिविटीज़ में इंटरफियर करता है। आदमी अपनी रूटीन एक्टिविटीज़ नहीं कर सकता, खाना नहीं खा सकता और बहुत उसके हेल्थ पे प्रभाव होता है, इसलिए ये टैबलेट दी जाती है। सेकेंड जो कंडीशन है वो A D H D, attention deficit hyper activity disorder. अभी इसमें बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिविटी होती है या पर्सन एक चीज़ पे, जनरली बच्चों में होता है जब वो एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पाते तो उसके लिए शॉर्ट ट्रीटमेंट के लिए मोडाफिनिल दिया जाता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगी, ये मोडाफिनिल का कैसे इसका यूज़ स्टार्ट हुआ। तो ये बेसिकली सोल्जर्स के लिए डिज़ाइन किया गया था, जनरल पब्लिक के लिए इस्तेमाल के लिए नहीं था। ये जो हमारे सोल्जर्स होते हैं तो उनको ऐसा नहीं है सोल्जर्स को सात आठ घंटे की नींद नहीं होती है, उनको ऐसा होता है कि उनको कई बार दो दो तीन तीन दिन तक उनको पूरा ट्रैकिंग करना होता है और एकदम अलर्ट रहना होता है। उस टाइम में उनको बिल्कुल भी ज़रा सी भी नींद भी उनको चलेगा नहीं, क्योंकि उस अगर थोड़ी सी भी नींद आ गई या थोड़ा सा भी ड्राउजीनेस आ गया तो उनकी जान जा सकती है। तो सोल्जर्स में ये मोडाफिनिल ड्रग यूज़ किया जाता था ताकि वो हमेशा अलर्ट रहे और हमेशा एकदम स्मार्ट रहे। सेकेंडली, अभी रिसेंटली जब से कॉल सेंटर स्टार्ट हुए हैं तब से ये यूज़ किया गया है स्पेशली नाइट शिफ्ट के वर्कर्स में।
जो जनरली अगर आप में से भी कोई अगर कॉल सेंटर में काम करता है तो आपने एक्सपीरियंस किया होगा, जनरली अगर नाइट शिफ्ट होती है और सिर्केडियन रिदम आपकी स्लीप साइकिल चेंज हो जाती है तो दिन भर में एक्सेसिवली ड्राउजीनेस होता है। इतना ड्राउजीनेस होता है कि आदमी बिल्कुल भी अपनी रोज़मर्रा की चीज़ों में भी फोकस नहीं कर सकता, तो उसके लिए शॉर्ट ट्रीटमेंट के लिए मोडाफिनिल दिया जाता है। अब इसका जो डोज है वो क्या है, जैसे मैंने कहा इसका 100 और 200 मिलीग्राम की टैबलेट मिलती है। इसका dose according to severity of the disease और कितना रिक्वायरमेंट है, 100 से लेके टू हंड्रेड, सॉरी, 200 से लेके 400 मिलीग्राम्स पर डे का डोज होता है। 400 से ज़्यादा नहीं दे सकते और इसको दिया जाता है फॉर अप टू 12 वीक्स के लिए दिया जाता है। किस तरह से ये मोडाफिनिल काम करता है, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। और स्पेशली सुशांत सिंह राजपूत के केस को अगर आप उसके एंगल से देखोगे तो बहुत आपको इंटरेस्ट आएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। मोडाफिनिल जो है ये आपके बॉडी में डोपामिन का लेवल बढ़ा देता है। अभी डोपामिन क्या है, डोपामिन एक तरह का ब्रेन का न्यूरोट्रांसमीटर है। अगर डोपामिन किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है आपके बॉडी में, देखिए जब आपको एकदम फाइटिंग स्पिरिट होता है, मोटिवेशन होता है, एकदम एम्बिशन होता है, मुझे सबसे पहले फर्स्ट रैंक आना है, नहीं मैं जीत कर दिखाऊंगा, अभी ये जो इमोशंस होते हैं, ये जो फीलिंग्स होते हैं, इसके लिए डोपामिन रिस्पॉन्सिबल है। तो मोडाफिनिल जो है ये आपके बॉडी में डोपामिन का जो इनहिबिशन होता है वो रोक देता है और आपके बॉडी में डोपामिन का लेवल बढ़ा देता है। ओके, तो इसकी वजह से क्या होता है कि पेशेंट बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट हो जाता है, बहुत ज़्यादा एम्बिशियस हो जाता है, बहुत ज़्यादा हाइपर मीन्स क्या बोल सकते हैं, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाता है। एग्रेसिव मतलब इतना झगड़ालू और बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाता है और उसकी वजह से उसको पैनिक अटैक्स आते हैं, एंग्जाइटी आती है और जब उसको फेलियर फेस होता है तो वो डिप्रेशन में चला जाता है। ये इसका साइड इफेक्ट है अगर आपकी बॉडी में एक्सेसिव डोपामिन हो जाता है तो। सेकंड एक्शन जो मोडाफिनिल करता है वो आपके बॉडी में गाबा को रिड्यूस कर देता है। अभी गाबा मतलब गामा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड, अभी ये भी एक तरह का बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूरोट्रांसमीटर है। अब ये जो केमिकल कंपाउंड है अगर आपके बॉडी में कम हो जाता है तो क्या होता है, अभी बेसिकली जो गाबा है ये आपके बॉडी में कामनेस या एकदम शांत feeling, stress free, relax feeling, आराम से आपको चैन की नींद जो आती है, एकदम अच्छा लगता है, कंटेंट, सेंस ऑफ कंटेंटमेंट लगता है, बहुत शांति फील होती है, ये सभी चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल है गाबा। लेकिन मोडाफिनिल जब आप लेते हो तो आपके बॉडी में गाबा कम हो जाता है, यानी आपको कभी भी शांति नहीं मिलती, आप हमेशा अलर्ट रहते हो, विच इज़ रिक्वायर्ड, सोल्जर्स में ये चाहिए होता है। इसलिए ये दो मेजर एक्शंस होते हैं, इंक्रीज डोपामिन लेवल और डिक्रीज गाबा लेवल्स। ओके, ये चीज़ें होती है। अब इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या है, अभी इसके साइड इफ़ेक्ट्स प्ले प्लीज़ थोड़ा सा सुन लीजिए, आप ज़्यादा एक्साइटेड मत हो जाइए कि चलो मुझे फाइनली एक दवाई मिल गई जिसको लेके मैं एग्ज़ाम में फर्स्ट, फर्स्ट आ जाऊंगा।
साइड इफ़ेक्ट सुन के आपके हाथ पाँव ठंडे पड़ जाएंगे। जैसे कि मैं फेमस हूँ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बताने के लिए। तो सबसे पहला तो स्किन के रिएक्शंस होते हैं, जैसे स्किन रैशेज, एलर्जिक रिएक्शन होते हैं। एक बहुत ही खतरनाक चीज़ होती है वो है जॉन्डिस। यस, ये दवाई लेने से कई बार पेशेंट को जॉन्डिस हो जाता है, लीवर का प्रॉब्लम भी हो सकता है। दूसरा एक बहुत सीवियर और ख़तरनाक साइड इफ़ेक्ट ये है कि ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स। अब इसमें एपिस्टैक्सिस होता है। अभी एपिस्टैक्सिस क्या है? नाक से खून निकलने लगता है, ऐसे ही बैठा है पेशेंट, अचानक से नाक से खून निकलने लगता है। सेकेंड कॉम्प्लिकेशन हिमैचूरिया। अब ये क्या है? तो पेशाब में खून निकलने लगता है और उसकी वजह से किडनी डैमेज भी हो सकता है। चलिए अब ये तो हो गया। अभी आ, कुछ ऐसे जैसे मैंने कहा डोपामीन और गाबा के बारे में जो मैंने आपको डिस्क्राइब किया, तो जब कोई पेशेंट मोडाफिनिल लेता है तो उसको बहुत सीवियर मूड स्विंग्स आते हैं, सीवियर डिप्रेशन होता है, सीवियर एंग्जाइटी अटैक्स आते हैं। और ऐसा केस स्टडी है कि जो पेशेंट्स बहुत लंबे समय तक मोडाफिनिल लेते हैं और कई बार इसको हाई डोसेस में लेते हैं तो उनके अंदर सुसाइडल थॉट्स आते हैं और ये ही शायद रीज़न हो सकता है अगर Sushant सिंह राजपूत ने मोडाफिनिल लिया होगा और वो भी अगर हाई डोज में लिया होगा तो उस it could be a reason why he committed suicide. Okay, one more thing जो बहुत खतरनाक होता है मोडाफिनिल से कि पेशेंट को हेलुसिनेशंस आने लगते हैं। और जैसे मैंने कहा कि बॉडी में गाबा का जो न्यूरोट्रांसमीटर कम हो जाता है, इसीलिए पेशेंट बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाता है, बहुत ज़्यादा डर जाता है, उसको हमेशा डर रहता है, उसको ऐसा लगता है कुछ मेरे साथ होने वाला है, जैसे दिल में डर डर बैठ जाता है ना, वो हमेशा घबराहट में रहता है। ये सब चीज़ें होती है अगर कोई पेशेंट मोडाफिनिल ले रहा होता है। इसके साथ साथ पेशेंट को बिल्कुल भी नींद नहीं आती, ऑब्वियसली, क्योंकि यही चाहिए होता है सोल्जर्स में, इसलिए गाबा जब कम हो जाता है तो पेशेंट को बिल्कुल नींद नहीं आती, इसलिए पेशेंट को कंप्लीट इंसोम्निया हो जाता है। एक बहुत अभी आप सोचेंगे तो ये तो बहुत खतरनाक साइड इफ़ेक्ट्स है, तो क्या कुछ हमको कैसे पता चलेगा कि हमने मोडाफिनिल ली और हमको साइड इफ़ेक्ट हो? तो देखिए, जब शुरुआती में जब पेशेंट इनिशियली मोडाफिनिल लेता है तो उसको कुछ बहुत सटल ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स दिखते हैं। सबसे पहले तो उसको स्टफी नोज या उसको नाक बंद हो गया है ऐसा लगता है, बार बार वो ऐसे करता रहता है, नाक एकदम बंद हो जाता है मोडाफिनिल जब स्टार्टिंग में लेने लगता है। पेशेंट को बैक पेन होने लगता है। सेकेंडली, पेशेंट को अचानक से कॉन्स्टिपेशन स्टार्ट हो जाता है, उसको डाइजेशन सब सही था लेकिन मोडाफिनिल लेने के बाद कॉन्स्टिपेशन स्टार्ट हो जाता है। फोर्थ जो उसका सिम्टम होता है वो है मसल ट्विचिंग। कई बार कुछ ऐसे ही बैठा है, कुछ ऐसे मसल स्पैज्म आ जाता है, कुछ मसल ऐसे ये हो जाता है, कुछ छोटे छोटे माइन्यूट मसल ट्विचिंग होते हैं। कई बार ऐसे ही बैठा है तो उसके यहाँ पे कॉर्नर्स ऑफ the mouth भी इस तरह से ट्विच होते हैं, कई बार आंख भी ट्विच होती है। अब ये जो छोटे मोटे सिम्टम्स है ये इससे पता चलता है कि मोडाफिनिल के साइड इफ़ेक्ट स्टार्ट हो गए हैं। अगर ये स्टेज पे मोडाफिनिल बंद नहीं कर देते तो आगे चल के बहुत गंभीर और डेंजरस साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। सबसे बड़ी बात मोडाफिनिल की ये है कि ये हाईली एडिक्टिव मेडिसिन है, हाईली एडिक्टिव मेडिसिन है। अगर इसके साथ आप खेलोगे, ऐसे ही आप उसको यूज़ करोगे तो इसका हंड्रेड परसेंट आपको एडिक्शन होने ही वाला है। इसीलिए ये किसी के लिए भी रिकमेंडेड नहीं है। किसी ने भी इसको बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे, वो भी बहुत वर्स्ट केसेस में ही इसको लिया जाता है, ऐसे ही किसी ने लेना नहीं चाहिए। क्या इसको किसी कौन से मेडिकल कंडीशंस में इसको अवॉइड करना चाहिए? देखिए, सबसे बड़ी बात तो जैसे मैंने कहा, इसमें डोपामिन का लेवल बढ़ जाता है, इसलिए पेशेंट बहुत ज़्यादा you know nervous और ऐसे सब हो जाता है। तो इसीलिए मोडाफिनिल जो लेते हैं उनके अंदर हाई ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम देखा जाता है, अचानक से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। स्पेशली जो बहुत हाई डोजेस में मोडाफिनिल लेते हैं उनका अचानक से बीपी बढ़ जाता है। तो इसलिए बीपी के पेशेंट होते हैं उन्होंने मोडाफिनिल नहीं लेनी चाहिए। अगर आपको कभी भी लाइफ में जॉन्डिस हुआ है या किसी भी तरह का लिवर का प्रॉब्लम है तो मोडाफिनिल बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, उससे लिवर फेलियर हो सकता है। किडनी का कोई प्रॉब्लम होता है तो उन लोगों ने भी इस तरह की मोडाफिनिल या कोई भी नूट्रोपिक ड्रग लेना नहीं चाहिए। अगर आप कोई साइकेट्रिक मेडिसिन ले रहे हो, बाइपोलर डिसऑर्डर है, डिप्रेशन की बीमारी है, तो इस तरह के मेंटल या साइकेट्रिक कंडीशंस में आपको बिल्कुल भी किसी भी तरह के नूट्रोपिक ड्रग्स और स्पेशली मोडाफिनिल तो बिल्कुल भी लेना नहीं चाहिए। क्या मोडाफिनिल कोई मेडिसिन के साथ रिएक्ट करता है या नहीं? यस, आपको शॉक होगा ये सुनकर कि मोडाफिनिल जो मेडिसिन है या जो नूट्रोपिक ड्रग है ये साइड इफेक्ट करता है अगर आप विटामिन बी ट्वेल्व ले रहे हो तो, विटामिन सी ले रहे हो तो, या फिर विटामिन डी थ्री भी अगर आप ले रहे हो तो उसके साथ अगर आप मोडाफिनिल लेते हो तो आपको सीरियस साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। इसके साथ साथ कुछ नींद की दवाइयाँ हैं जैसे एसिटालोप्राम, ये सब भी आप अगर लेते हो तो उसके साथ रिएक्शन हो सकता है। सेकेंडली, पेन किलर्स जैसे एसिटामिनोफेन, आइबुप्रोफेन, एस्पिरिन, ये सभी चीज़ों के साथ बिल्कुल भी मोडाफिनिल लेना नहीं चाहिए। जनरली उसको लेना पड़ता है क्योंकि मोडाफिनिल जब पेशेंट स्टार्ट करता है लेने का तो सबसे पहला साइड इफेक्ट जो उसको महसूस होता है वो है सर दर्द। सर बहुत भारी लगने लगता है, सर में दर्द होने लगता है, तब वो पेन किलर की गोली लेता है और उसकी वजह से उसको ब्लीडिंग प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। इसीलिए ये सभी पेन किलर्स तो बिल्कुल भी लेने नहीं चाहिए। और दूसरे लोग जो सोच रहे हैं कि मैं जो स्टड टाइप के जो लड़के होते हैं ना, उनके लिए अगर आप वायग्रा ले रहे हो तो वायग्रा के साथ मोडाफिनिल बिल्कुल भी मत लीजिए, आपको बहुत ही सीरियस साइड इफेक्ट्स होंगे, यहाँ तक कि आपको ब्रेन स्ट्रोक भी आ सकता है। ओके, कई बार आपको आई साइट भी जा सकती है। तो इस तरह के गंभीर साइड इफेक्ट्स है। किसी भी एज ग्रुप ने, किसी ने भी ये टैबलेट को नहीं यूज़ करना चाहिए, strictly strictly under doctor supervision only. Okay, तो I hope you got your answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
विवेक राजशेखर ने कहा मैम ऐसा कोई ट्रीटमेंट है जिससे 18 साल के बाद हाइट बढ़ती हो? यस, uh, अगर आपके ग्रोथ प्लेट्स ओपन है तो ऐसी ट्रीटमेंट है। चैनल पे मैंने काफ़ी सारे वीडियोस पोस्ट किए हैं हाइट इंक्रीज पे। एच पी ने पूछा है hello ma'am, my age is 21, मुझे कभी नाइटफॉल नहीं हुआ है but I am physically fit. I decided not to masturbate for 7 days, but even though I don't had nightfall, my weight is 73, height 5'9। आप क्या कहना चाहते हो? मुझे आपका क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं समझ में आया। आपको नाइटफॉल नहीं है, आपने मैस्टरबेशन बंद कर दिया, आप एक्चुअल में कर कहना क्या चाहते हो ये मुझे बताइए। आपका क्वेश्चन ही मुझे नहीं समझ में आया। Ravish Kumar, thanks for coming daily live and solving public related health issues. Thank you very much Ravish ji for your kind words. I appreciate your positive feedback. Thank you very much. Munna Saket ने कहा है कल हमने बोथ टेस्टिस के टॉर्शन के बारे में कहा था मैम, टॉर्शन होकर बहुत दिन हो गए, पाँच दिन हो गए, डॉक्टर ने सर्जरी करके निकालने को कहा है, क्या उपाय है सर्जरी और इन्फेक्शन को अवॉइड कर सके? नहीं आप, I am really sorry, I wish I could tell you something positive, लेकिन सर्जरी के अलावा इसका कोई भी इलाज नहीं है। आपको सर्जरी के द्वारा टेस्टिस टेस्टिस को निकालना ही पड़ेगा। अगर हमारी सर्जरी करके दोनों टेस्टिस आउट कर दिए जाए तो टेस्टोस्टेरोन नहीं बनेगा। एड्रीनल ग्लैंड में बनता करके सुना था। What are the cons of surgery, will become female like breast hips develop? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। देखिए मुन्ना जी, बहुत सारे लोगों को कभी कभी टेस्टिकुलर कैंसर की वजह से दोनों टेस्टिस निकालने पड़ते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, यस इस as a result of this आपके बॉडी में टेस्टोस्टेरोन बनना बंद हो जाएगा, लेकिन टेस्टोस्टेरोन मेजरली टेस्टिस में बनता है। ऐसा आपने सही सुना है कि कई बार एड्रीनल से या ब्रेन से भी वो टेस्टोस्टेरोन थोड़ा बहुत तो आपकी बॉडी में रिलीज होता ही है, uh, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन मेल और फीमेल दोनों में होता है, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में होता है फीमेल्स में, और मेल्स में टेस्टोस्टेरोन का लेवल हाई क्वांटिटी में होता है। तो जब आपकी टेस्टिस निकाल देंगे तो आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन का लेवल बहुत ही कम हो जाएगा, ज़ीरो नहीं हो जाएगा, लेकिन टेस्टोस्टेरोन का लेवल आपकी बॉडी में कम हो जाएगा, उसकी वजह से आपको एजोस्पर्मिया होगा, यानी कि आपको स्पर्म्स नहीं बनेंगे, लेकिन आपको पीनस का इरेक्शन होगा, आप सेक्सुअल लाइफ भी एंजॉय कर सकोगे। हालांकि थोड़ा सा इरेक्टाइल डिसफंक्शन आपको महसूस होगा, आपका सीमेन भी होगा, आपका इजैकुलेशन भी होगा, और टेस्टोस्टेरोन का लेवल आपकी बॉडी में कम हो जाएगा, इसलिए आपको ब्रेस्ट नहीं आएंगे, फीमेल नहीं बन जाओगे। सिर्फ इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम ये होगा कि आपको मेनोपॉजल सिम्टम्स, जैसे फीमेल्स को मेनोपॉजल सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि अचानक से मूड स्विंग्स आना, चिड़चिड़ापन, ये छोटे मोटे सिम्टम्स आपको महसूस होंगे, ज़्यादा इमोशनल हो जाओगे, ये सब चीज़ें आपको महसूस होंगी, कोई ऐसी खतरनाक सिम्टम्स आपको महसूस नहीं होंगे और आप आपकी सेक्सुअल लाइफ भी अच्छी तरह से एंजॉय कर सकते हो। ओके।
एच एम मैम मुंह में छाले हो गए हैं, प्लीज़ इलाज और मेडिसिन बताइए। आप फोलवाइट ले लीजिए, Folvite five milligram three times a day, दस दिन का कोर्स कर लीजिए, इससे आपको ठीक हो जाएगा। अगर नहीं ठीक होता है तो फिर चेकअप करना पड़ेगा। देवेंद्र कुमार, मैम मैं कोजी केयर क्रीम आपने चेहरे पर लगाई तो उससे उससे थोड़ा बम्प और रैशेस हो गए, इसको कैसे ठीक करें? देखिए देवेंद्र जी, अगर आपको कोजी केयर क्रीम से रैशेस हो रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपको एलर्जिक रिएक्शन हुआ है। कंप्लीटली स्टॉप कर दीजिए कोजी केयर क्रीम। अगर ये इसमें एक रीज़न ये हो सकता है क्योंकि Kozicare cream generally oily skin के लिए रिकमेंडेड होता है, तो अगर आपकी नॉर्मल और कॉम्बिनेशन स्किन है तो उसके लिए ये रिकमेंडेड नहीं है, तो आ, आप इसका यूज़ बिल्कुल भी बंद कर दीजिए। ओके, वाई सो सीरियस ने पूछा है, ma'am I have lean P C O S, if I take proper treatment then will I be able to gain weight, age is nineteen, because at this time कुछ भी खा लूँ तो वेट नहीं बढ़ता। देखिए वाई सो सीरियस, आपकी एज नाइनटीन है और आप कह रहे हो कि आपको पीसीओडी है और आपका वेट गेन नहीं है, आप दुबले पतले हो। uh, ये बहुत स्ट्रेंज है क्योंकि पीसीओडी में वेट गेन होता है, दुबले पतले नहीं होते, तो इसलिए हो सकता है कि आपका डायग्नोसिस गलत हुआ है। So we need to find out कि आपको पीरियड्स इरेगुलर वगैरह क्यों आ रहे हैं, क्या आपको पीरियड्स का प्रॉब्लम है और एक्चुअल डायग्नोसिस क्या है। देर आर चांसेस कि आपका डायग्नोसिस मिस डायग्नोस हुआ है, आपको पीसीओडी नहीं है बल्कि कोई और प्रॉब्लम है। ओके, तो आपका डिटेल्ड एनालिसिस कीजिए, डिटेल्ड बॉडी चेकअप कीजिए, आ, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टेस्ट है वो देख लीजिए। और अगर आपको वेट गेन ऐसे ही अगर करना है तो प्रोटीन सप्लीमेंट्स ट्राई कीजिए, उसमें ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है, उसका कोई साइड इफेक्ट भी आपको नहीं होगा। टू एंड हाफ चम्मच आप प्लेन दूध के साथ मॉर्निंग में ले लीजिए, प्रोटीन एक्स ओरिजिनल बिना शक्कर डाले। अगर आपको कड़वा लगता है थोड़ा सा शक्कर डालिए, सिर्फ मॉर्निंग में लीजिए और इसको थ्री वीक्स के लिए लीजिए। देखिए आपके वेट में अगर इंप्रूवमेंट होता है तो फिर वो आप कंटिन्यू कीजिए। लेकिन पीसीओडी में बहुत ऐसा एक्चुअली ऐसे केसेस नहीं है जिसमें पीसीओडी है और पेशेंट का वेट गेन नहीं हुआ हो। ओके, तो we need to first find out कि आपका एक्चुअल डायग्नोसिस क्या है। Uh, मुन्ना साकेत, हमने होम्योपैथी के चक्कर में सर्जरी अवॉइड करनी चाहिए, आई फील वेरी सैड, इसका क्या सोल्यूशन है सर्जरी के बाद? थैंक्स, मुझे टू किड्स ऑलरेडी है, सर्जरी के बाद मैरिज लाइफ समाप्त हो जाएगी क्या? नहीं मुन्ना जी, आपके क्वेश्चन का आंसर मैंने कर लिया है। uh, एक लास्ट क्वेश्चन मैं ले लेती हूँ। डी वाई सी ने पूछा है, आज 21 दिन बाद कोविड का टेस्ट करवाया है, सैंपल लेने के लिए उसने नाक में स्वैब स्टिक डाली तो इरिटेशन होने लगा, तब से छींकें आ रही है, ऐसा बहुत बार हुआ है, जब भी नाक में इरिटेशन होता है इसका क्या इलाज है? देखिए डी वाई सी जनरली वो लोग <laughs> नाक में टेस्ट करते हैं, ऐसे गुस्सा डालते हैं अंदर ऐसे, तो एकदम गुस्से में होते हैं, शायद वो बेचारा गुस्से में होगा कि उसको इतना सारा काम करना पड़ रहा है। जनरली जो कोविड ड्यूटी पे होते हैं वो बहुत गुस्से में होते हैं। देखिए उसकी कोई गलती नहीं है, बेचारे को माफ़ कर दीजिए।
हो सकता है कि आप वो जो कॉटन जो होता है ना उसके फाइबर्स की बहुत सारे लोगों को एलर्जी होती है, तो नथिंग टू वरी। अगर आपको बहुत सारी छींकें आ रही है तो उसके लिए एंटीहिस्टामिन आप ले लीजिए। Either you can take cetirizine और you can take fexofenadine, minimum dose you take, दोनों में से कोई भी एक लीजिए। रात को खाना खाने के बाद take it for seven days, आपकी छींकें कंप्लीटली ठीक हो जाएगी। ओके, उसके ऊपर गुस्सा मत होइए। Can mercury thermometer harmful for human? If it breaks into the mouth then what will happen, is it have any treatment? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है, इसलिए मैं फटाफट ले लेती हूँ। देखिए डीवाईसी, अगर आपके मुंह में Mercury Thermometer ब्रेक हो जाता है तो यस, इससे बहुत ज़्यादा खतरा होता है। मर्क्यूरी जो बेसिकली है ये एक तरह का न्यूरोटॉक्सिन है, नर्व टॉक्सिन है। इससे अचानक फटाफट इमीडिएटली पेशेंट, जैसे स्नेक बाइट होता है, कोबरा का, कोबरा स्नेक अगर आपको काटता है तो तुरंत कैसे पेशेंट डायरेक्टली गॉन, इसी तरह से मर्क्यूरी पॉइजनिंग में होता है। तो और वो भी जब वो थर्मोमीटर ब्रेक होता है तो उसमें तो मर्क्यूरी एक्चुअली मर्क्यूरी है तो उसका तो डोज काफ़ी हाई होता है। जो अभी आजकल कहते हैं कि फ़िश, जो पानी में फ़िश मिलती है तो कंटेमिनेशन, उसमें बहुत कम मर्क्यूरी लेवल्स होता है। चलिए, अब अगर आपके मुंह में Mercury Thermometer ब्रेक हो गया तो क्या करना है? सबसे पहले तो वो पेशेंट को इमीडिएटली हॉस्पिटलाइज करना है। मर्क्यूरी का साइड इफ़ेक्ट्स क्या है, एक बहुत इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताना चाहूँगी। मर्क्यूरी जो होता है वो अगर आपके स्किन पर होता है या आप अगर उसको टच करते हो तो उसकी वजह से आपकी स्किन कम्प्लीटली, मतलब बहुत सीवियर स्किन का रिएक्शन हो जाता है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है। लेकिन मर्क्यूरी आपके स्किन के, स्किन को डैमेज करता है, लेकिन आपके बॉडी में वो एब्जॉर्ब इतना फास्ट नहीं होता एज़ कंपेयर टू जब भी मर्क्यूरी हवा को एक्सपोज होता है तो उसमें से बहुत सारे फ्यूम्स निकलते हैं। तो वो जो फ्यूम्स होते हैं मर्क्यूरी के वो एक्सट्रीमली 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 डेंजरस होते हैं और इमीडिएटली पेशेंट को हार्म हो सकता है, यहाँ तक कि पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो घर में से Mercury Thermometer निकाल दो। अभी इंफ्रारेड थर्मोमीटर्स मिलते हैं सभी हॉस्पिटल्स में भी, अभी ये मैंडेटरी हो गया है कि किसी भी तरह के Mercury थर्मोमीटर्स यूज़ नहीं करने हैं। सेकेंडली, अगर आप, आप बहुत सारे डॉक्टर्स अभी भी वो स्फिग्मोमैनोमीटर यूज़ करते हैं जो मर्क्यूरी का है, डॉक्टर्स को अलाउड है, लेकिन डॉक्टर्स को Mercury Thermometer भी अलाउड नहीं है। अगर आप घर पर एक बीपी इंस्ट्रूमेंट रखते हो तो डिजिटल वाला बीपी इंस्ट्रूमेंट यूज़ कीजिए। अगर आपके हाथ से अगर Mercury Thermometer ब्रेक हो गया, मुंह में अगर ब्रेक हो गया तो वो पेशेंट का कुछ ये नहीं है, इमीडिएटली उसको हॉस्पिटलाइज करना होगा और बहुत कम आउटकम है कि बहुत कम चांसेस है कि वो पेशेंट सर्वाइव होगा। अगर वो पेशेंट सर्वाइव भी होगा तो उसका पूरा जीभ वीभ सब चला जाएगा, कई बार पैरालिसिस भी हो सकता है। और अगर 12 घंटे से ज़्यादा लेट हो गया पेशेंट को भेजते भेजते तो फिर पेशेंट का सर्वाइवल रेट बहुत कम है। अगर नीचे गिर गया हो, अगर ज़मीन पे गिर गया हो तो आपने क्या करना चाहिए? सबसे पहले अगर थर्मोमी-, मर्क्यूरी ज़मीन पे गिर जाता है, कुछ भी रुमाल या कुछ मास्क आप पहन लीजिए ताकि वो फ्यूम्स आप इनहेल ना करें। वो जो मर्क्यूरी नीचे गिरा है उसको बिल्कुल भी टच मत कीजिए और बिल्कुल भी वैक्यूम क्लीनर तो बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिए। यूएस में से बहुत सारे केसेस है जिसको साफ़ करने के लिए लोग वैक्यूम क्लीनर यूज़ करते हैं और उसकी वजह से और भी ज़्यादा डैमेज होता है और घर वाले सभी लोग बहुत ज़्यादा टॉक्सिक फ्यूम्स के शिकार हो जाते हैं। तो उसको टच बिल्कुल मत कीजिए। उसके बाद आप क्या कीजिए, घर पर कोई भी ग्लव्स होगा या कोई भी रबर होगा या कुछ नहीं तो प्लास्टिक की जो थैली होती है उससे वो मर्क्यूरी जो है उसको किसी भी ट्यूब में, अच्छा एक बेस्ट इलाज ये है कि जो खाली सिरिंज होती है, इंजेक्शन की जो सिरिंज है, उससे उसको पूरा सक कर दीजिए वो मर्क्यूरी को, ओके। और वो जो सिरिंज है उसको अच्छी तरह से पैक करके उसको डिस्पोज ऑफ कर दीजिए और वो भी टॉक्सिक वेस्ट में डिस्पोज ऑफ कर दीजिए, उसको टच बिल्कुल भी मत करना, ओके। तो I hope you got your answer. चलिए आज के ThinkPill क्विज के बारे में बात करते हैं। आज हमने एक इंटरेस्टिंग ThinkPill क्विज पोस्ट किया है, थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है आ, लेकिन देखते हैं। आज के क्विज के लिए मुझे मिले हैं 108 वोट्स। आज का ThinkPill क्विज नंबर 39 है। Cheat tip and answer reveal first comment. If you are watching my videos regularly, you should be able to answer this home hack tip. Uh, from the below given option, one of the tablet or lotion gives you natural protection against mosquito bite, mosquito repellent properties. Identify the right option. 4 are wrong and 1 is right. Uh, नीचे दिए गए, सॉरी, आज के, आज का क्विज इस पर है कि नीचे दिए गए जो भी ऑप्शंस है उसमें से ऐसा कौन सी दवाई या ऐसा कौन सा लोशन अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आपको मच्छर नहीं काटेंगे, ओके। तो नीचे हमने आ, चार गलत ऑप्शन दिए हैं और उसमें से एक सही ऑप्शन दिया है, तो आपको जो सही ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करना है, ओके। चलिए सबसे पहला ऑप्शन है vitamin B one in B complex tablet is a good mosquito repellent. 22% लोगों ने इसको वोट किया है, ये आंसर सही है। यस, विटामिन बी वन के सप्लीमेंट, एक्चुअली एक स्टडी हुई थी बायोलॉजिकल एंड फार्माकोलॉजिकल बुलेटिन में ये पब्लिश हुई थी ये स्टडी। तो ये स्टडी में उन्होंने एक एक्चुअल स्टडी किया था जिसमें उन्होंने ये देखा कि जब पेशेंट एक बी कॉम्प्लेक्स की मेडिसिन या बी वन स्पेशली अगर लेता है तो वो एक तरह का ओडर निकलता है उसकी स्किन में से, एक तरह की बदबू जैसी आती है जो नॉर्मल ह्यूमंस को नहीं आती, लेकिन मच्छर को स्पेशली क्यूलेक्स मस्किटो जो होता है उसको आती है और फीमेल क्यूलेक्स मस्किटो, और वो बाइट नहीं करता। अब ये स्टडी कितने हद तक सही है या गलत है ये पता नहीं, क्योंकि बेलिंडा गेट्स फाउंडेशन, जैसे आपको पता है कि बिल गेट्स की वाइफ बेलिंडा, उन्होंने एक फाउंडेशन स्टार्ट किया है जो मलेरिया पे खास करके रिसर्च कर रहा है और बहुत सारी वैक्सीन्स डेवलप कर रहा है। तो उन्होंने एक रिसर्च में ये कहा है कि ये बिल्कुल भी गलत है और सिर्फ डीट एक तरह का केमिकल जो होता है सिर्फ वो ही काम आता है, बी वन काम नहीं आता। तो अभी दोनों फिफ्टी फिफ्टी डिबेट चल रही है, क्या सच है और क्या गलत है। तो अगर आपको ये रिसर्च आर्टिकल देखना है जिसमें उन्होंने कहा है कि बी वन से मस्कीटो रिपेलेंट का इफेक्ट आता है, तो वो आर्टिकल का लिंक मैंने वो पर्टिकुलर वीडियो में कमेंट में मैंने पोस्ट किया है, तो वो आप देख सकते हो, वो आर्टिकल पढ़ सकते हो। उसमें एक डिटेल्ड स्टडी दिया है, वो एक रिसर्च पेपर है। Okay, next option vitamin C nature's gift is best repellent for mosquito bite. छः प्रतिशत लोगों ने इसको वोट किया है, गलत आंसर है। थर्ड ऑप्शन रेटिनॉल और vitamin A based creams help against mosquito bite, आठ प्रतिशत लोगों ने वोट किया है, ये भी गलत आंसर है। Vitamin E lotion and capsules help protect against mosquito bite, तेरह प्रतिशत लोगों ने वोट किया है, ये भी गलत है। और लास्ट ऑप्शन है all wrong none of the above है मॉस्किटो रिपेलेंट प्रॉपर्टीज, पचास प्रतिशत लोगों ने इसको वोट किया है, ये भी आंसर गलत है। तो चलिए आज का सही जो ऑप्शन सिलेक्ट करना था वो है ए। तो देखिए कितने लोगों ने किया है। ट्रांजिंग सोनोवाल ने कमेंट पोस्ट किया है, ma'am A option is right, I always watch your videos from Assam, thanks, thank you very much ट्रांजिंग जी। चलिए आपको मैं लाइक कर देती हूँ, I appreciate your feedback, thank you very much for watching my videos. If you have any suggestion, always your suggestions and feedback is welcome. Okay, चलिए नेक्स्ट कमेंट पढ़ते हैं। अबीत मरियम ने कहा है ma'am option A is right answer. Yes Abid ji, आपने शायद चीट टिप वाला वीडियो देखा है, चलिए आपको लाइक कर देते हैं। शोएब ने कहा है option A B complex vitamin और मॉस्किटो रिपेलेंट, चलिए शोएब को भी लाइक कर देते हैं, बिल्कुल सही। मिंटू कश्यप ने ऑप्शन ई कहा है। मिंटू जी आपने लगता है चीट टिप वाला वीडियो नहीं देखा इसलिए आपने गलत आंसर दिया, चलिए आपको भी लाइक कर देते हैं। सुनील वाडेर ने कहा है आपका बताया हुआ फंडा विटामिन बी वाला आखिर ट्रू ही होगा। यस uh, विट, uh, सुनील जी देखते हैं फिफ्टी परसेंट सच है फिफ्टी परसेंट झूठ है। अभी रिसर्च आर्टिकल में कहा है कि ये सच है, देखते हैं सच है या नहीं। आप खुद ट्राई कर सकते हो, आजकल तो सभी लोग विटामिन बी कॉम्प्लेक्स लेते हैं, आप खुद लेकर देखिए। नहीं मैं सिर्फ मजाक कर रही हूँ, ट्राई मत करना। चलिए आपको लाइक कर देते हैं। कहीं ट्रायल के चक्कर में आपको अगर मलेरिया डेंगू हो जाएगा तो बाप रे, मुझे ये नहीं चाहिए, कुछ भी ट्रायल मत करना। ओके, अंचल शर्मा ने कहा है मैडम नमस्ते, ई ऑप्शन ही सही है, आ, सही आंसर है। सॉरी अंचल जी, देखिए आपका नाम मैंने सही तरह से बताया, सही तरह से बोला, आ, लेकिन आपका आंसर गलत है, आपने शायद चीट टिप वाला वीडियो नहीं देखा। चलिए आपको लाइक कर देते हैं और आज मैंने आपका नाम सही पुकारा है। ओके, देवेंद्र कुमार ने कहा है ma'am A is right answer. Yes Devendra, you are right, most of your answers, I think all of your answers are absolutely right, very good, keep it up. Pankaj Kumar Gupta, option A is right. Yes Pankaj ji, आपका आंसर बिल्कुल सही है, आपका आंसर मोस्टली सही ही रहता है, मोस्टली क्या आई थिंक हमेशा ही सही रहता है, वेरी गुड।
नूर आलम ए, यस, चलिए आपको लाइक कर देते हैं। Vishal Gupta option E, vitamin B complex is best best repellent mosquito, not vitamin B one. देखिए विशाल जी, शायद आप थोड़े से कंफ्यूज हो, आप चीट टिप वाला वीडियो देख लीजिए। चलिए आपको लाइक कर देते हैं। Krishna Singh option A, yes Krishna ji बिल्कुल सही आंसर। कृष्णा जी आप हमेशा सही आंसर देते हो। अमनदीप ने कहा है option A, yes Amandeep you are absolutely right. Star brother studios ने कहा है option A, yes Star Brother Studios you are absolutely right. तो चलिए आज के live clinic को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको एक video consultation, free of cost video consultation में पार्ट लेना है जो होने वाला है Sunday दोपहर में डेढ़ बजे, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक मोबाइल नंबर दिया है, उस पर आपको WhatsApp करना है सेंड लिंक, तो आपको ये इनविटेशन लिंक दिया जाएगा जिसके द्वारा आप इसमें पार्ट ले सकते हो। ये पब्लिक के लिए, सभी के लिए ओपन नहीं है, ये सिर्फ इनविटेशन पर ही है, तो इसीलिए आपको ये इनविटेशन लिंक के द्वारा ही आप ये फ्री वीडियो कंसल्टेशन का फ़ायदा उठा सकते हो। तो चलिए अगले live clinic में यानी कल रात ठीक दस बजे आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.